हेलो एवरीवन, मैं SK Singh medical admission counsellor. NEET PG 2023 का कट ऑफ रिवीजन का लगातार स्टूडेंट डिमांड कर रहे थे और इंतजार कर रहे थे। ऐसे कंडीशन में हाई कट ऑफ रिवीजन हुआ है, यानी कि जो भी स्टूडेंट NEET PG 2023 के एग्जाम दिए थे उन सभी स्टूडेंट को क्वालिफाई कर दी गई है। ये आपको MCC का OFFICIAL NOTICE है, जो कि आप MCC का ऑफिशियल साइट पर आप जाके चेक कर सकते हैं। यानी कि जो स्टूडेंट का जीरो मार्क्स है वो भी स्टूडेंट एलिजिबल है और आप NEET PG 2023 के राउंड टू राउंड थ्री काउंसलिंग से पार्टिसिपेट करेंगे, या फिर वो ऑल इंडिया कोटे की राउंड थ्री की काउंसलिंग हो या फिर स्टेट की राउंड थ्री की काउंसलिंग हो। तो ऐसे कंडीशन में जो भी स्टूडेंट का स्कोर कम है उनके लिए सीट लेना इतना आसान नहीं होगा, हायर क्लिनिकल ब्रांच हो या फिर लोअर क्लिनिकल क्लिनिकल ब्रांच, लेकिन नॉन क्लिनिकल ब्रांच इजी मिल सकती है। इसके लिए आपको कुछ ऐसे स्टेट होते हैं जहां पे आपको सीट मिलने की पॉसिबिलिटी तो हो सकती है, लेकिन बजट आपको काफ़ी हाई जा सकता है। डिपेंड करेगा कि आप किस किस स्टेट का फॉर्म भर रहे हैं, किस किस स्टेट का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। रजिस्ट्रेशन पोर्टल हो सकता है कल से ऑल इंडिया के साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट स्टेट का भी नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो जाएगा। ऐसे में आपको अलर्ट रहना होगा कि आपको कौन कौन से स्टेट में मैनेजमेंट कोटे और एनआरआई कोटे या फिर नॉर्मल फी पे आपको Admission हो सकती है। प्योर मेरिट बेसिस पे सीटें मिलेंगी। कुछ स्टेट में आपको ऑफलाइन काउंसलिंग कराई जाएंगी। ऐसे कंडीशन में मेरिट इतना लो चला गया है, कट ऑफ इतना लो चला गया है कि आपको कुछ ही स्टेट होंगे जहां ऑफलाइन काउंसलिंग, बाकी मैक्सिमम स्टेट में आपको ऑनलाइन ही काउंसलिंग कराई जाएगी, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट इतना ज़्यादा हो चुके हैं, सीटें कम हो जाएगी। ऐसे में ऑफलाइन काउंसलिंग का कोई गुंजाइश नहीं बनती है, कोई ऐसा चांसेस नहीं बन सकते हैं। ऐसे कंडीशन में जो स्टूडेंट कन्वर्ट है, डाउट में है, कन्फ्यूजन में है, तो आप चाहे तो इसके लिए पेड सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, Admission गाइडेंस ले, ले सकते हैं। इसके लिए आप चाहे तो पे करके हमारे यहाँ सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इसमें आपको गाइड की जाएगी शुरू से लेकर लास्ट तक, जब तक कि आपको सीट अलॉट नहीं हो जाती है, कैसे काउंसलिंग करनी है, कौन कौन सा स्टेट में आपको फॉर्म भरना है, रजिस्ट्रेशन किस तरीके से करना है, कौन कौन से स्टेट में मैनेजमेंट कोटे की, एनआरआई कोटे की सीटें अवेलेबल हो सकती है, नॉर्मल सीटें मिल सकती है, कैटेगरी वाले को क्या गवर्नमेंट सीटें मिल सकती है, इन तमाम जानकारी को आपको दी जा सकती है। ये जो OFFICIAL NOTIFICATION आ चुका है, ऐसे कंडीशन में जो लो क्वालिटी के कॉलेज है जिनका पैकेज काफ़ी हाई है या फिर एनआरआई कोटे के फीस जिनका काफ़ी हाई है, इन कॉलेजेस को भी अब डिमांड बढ़ सकते हैं। नेगोशिएशन होने का चांसेस बिल्कुल ही कम हो चुका है। अब जहां पे फ़ी को कम करके सीट को दी जाती थी, अब ये ऑप्शन नहीं मिलेगा, क्योंकि सभी स्टूडेंट एलिजिबल हो गए हैं, जो कि एक्सपेक्टेड जो लोग 20 परसेंटाइल, 25 परसेंटाइल, 30 परसेंटाइल या फिर मैं भी जो एक्सपेक्टेशन किया था उससे काफ़ी ज़्यादा, कि इससे कुछ ज़्यादा ही कट ऑफ रिवाइज हो चुका है। ऐसे कंडीशन में जो नेगोशिएशन के चांसेस है वो काफ़ी हाई हो सकती है। लेकिन जिनका स्कोर 250 या फिर 200 से ज़्यादा है उन्हें सीटें तो इजीली मिल सकती है, लेकिन जो इनसे कम स्कोर पाते हैं उनके पास अगर बजट का प्रॉब्लम नहीं है तो आप चाहे तो सीट ले सकते हैं। अब यहाँ पे खेल हो गया टोटल पैसे की। यदि आपके पास पैसा है तो आपके पास सीट है, आपके पास पैसा नहीं है तो आपके पास सीट अवेलेबल नहीं होंगे। अच्छे तरीके से अगर काउंसलिंग करते हैं तो लास्ट मोमेंट में हो सकता है किसी किसी स्टेट में आपको सीटें वैकेंट रह जाती है, हो सकता है एंड वक्त पे आपको सीट को अलॉट किया जा सकता है, आपको सीट मिल सकती है। ऐसे कंडीशन में नंबर ऑफ स्टूडेंट काफ़ी हाई होंगे जो कि एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करेंगे।
इन तमाम जानकारी को आपको अगर लेना है तो आप इसके लिए चाहे तो आप टेलीग्राम ग्रुप, पेड सब्सक्रिप्शन या फिर व्हाट्सएप ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, फिलहाल के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.